डूंगरपुर जिले में कोरोना पॉजिटिव केस सामने आया है। इस बार सेमलिया पंडया गाँव के एक व्यक्ति में कोरोना की पुष्टि हुई है। ये कोरोना संक्रमित मुंबई से आया था, वहीं उसके साथ आए दो अन्य लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। कोरोना पॉजिटिव केस आते ही प्रशासन और चिकित्सा विभाग अलर्ट हो गया है। तो डूंगरपुर का मामला है, जहां पर कोरोना पॉजिटिव का जो मामला सामने आने से वहां पर हड़कंप मच गया है। और देखने में यह आया था कि डूंगरपुर में इससे पहले कोई भी कोरोना पॉजिटिव नहीं आया था, लेकिन सेमलिया पंडया गांव में यहाँ पर कोरोना का पॉजिटिव केस सामने आया है। और पॉजिटिव केस सामने आने के बाद ही चिकित्सा विभाग अलर्ट हो गया है और घर घर जाकर स्क्रीनिंग वहां पर की जा रही है और जो प्रभावित क्षेत्र हैं उन्हें सैनिटाइज भी किया जा रहा है। साथ ही कर्फ्यू भी लगा दिया गया है उन इलाकों में जहां पर कोरोना पॉजिटिव का केस सामने आया है। तो कोरोना को हराना है, कोरोना से हमें लड़ना है और उसके लिए सभी मिलजुल कर लोग प्रयास कर रहे हैं। लेकिन A1TV की आप लोगों से यही अपील है कि आप कोरोना से डरे नहीं, कोरोना से हमें लड़ना है, तभी इस पर हम कंट्रोल कर सकते हैं। पूरी तरीके से अलर्ट है और आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरीके से घर घर जाकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से स्क्रीनिंग की जा रही है, उन्हें समझाया जा रहा है, जागरूक किया जा रहा है लोगों को और उन इलाकों को भी सैनिटाइज कर दिया है जहां पर ये जो मामला है, संक्रमित मामला है, वो सामने आया है।